आप देख रहे होंगे जो Ukraine और रूस के बीच युद्ध चल रहा है, ये दुनिया भर में चर्चा का कारण बना हुआ है। और कई विद्वानों की आप लोग माने तो उनका ऐसा भी मानना है कि हो सकता है कि तीसरे विश्व युद्ध का रूप ले सकता है ये युद्ध। तीसरे विश्व युद्ध के संकेत दे रहा है। एक बार आप लोग रूस को देखिए मैप में, ये आपको देखिए रूस देखने को मिलेगा और ये आपको Ukraine देखने को मिलेगा। आपको बता दूं कि रूस का कुछ भाग एशिया में पड़ता है और कुछ भाग इसका यूरोप में पड़ता है, लेकिन Ukraine आपका यूरोप का एक देश है। आप देखेंगे 1991 तक जब तक सोवियत संघ का अस्तित्व था तब तक Ukraine सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि शीत युद्ध के बाद 1991 में सोवियत संघ का विघटन हो जाता है और आपने देखा होगा कि रूस अलग हो जाता है, बाकी देश अलग हो जाते हैं। इसी मैप में आप लोग भारत को भी देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है एशिया में। अभी एक शब्द काफी चर्चा में आ रहा है, phosphorus bomb के बारे में। आप लोगों ने हाइड्रोजन बम सुना होगा, परमाणु बम सुना होगा, लेकिन ये phosphorus bomb क्या वाला है, आज हम लोग इसी पर बात करेंगे कि phosphorus bomb आखिर है क्या। ये कुछ तस्वीरें आपके सामने आई हुई हैं, इन्हें भी आप देख सकते हैं। तो रूस और Ukraine के बीच जो भीषण जंग चल रही है, युद्ध चल रहा है, ये दुनिया भर के तमाम देश रूसी राष्ट्रपति Putin से इस युद्ध को रोकने का आग्रह कर रहे हैं, लेकिन Putin Putin एक इंच भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। बदले में Ukraine भी मोर्चे पर डटा हुआ है और इसी बीच Ukraine ने आरोप लगाया है कि युद्ध में रूस की ओर से उनके खिलाफ phosphorus bomb का इस्तेमाल किया जा रहा है। और मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मुताबिक पूर्वी लुहांस्क के पो, पो, पोपासना शहर में व्हाइट white phosphorus bomb का इस्तेमाल किया गया है Ukraine के खिलाफ। किसके द्वारा? रूस के रूस के द्वारा। और phosphorus bomb के बारे में अगर हम जानें तो फास्फोरस क्या होता है आखिर? फास्फोरस मोम जैसा एक अधातु पदार्थ होता है। क्या है? अधातु पदार्थ है जिसमें से लहसुन जैसी गंध आती है। फास्फोरस की आप देखते हैं ना, इसकी गंध किस तरह की रहती है? लहसुन जैसी। वैसे तो ये रंगहीन होता है, लेकिन कई बार यह हल्का पीला दिखाई जैसा दिखाई देता है। काफी पर प्रतिक्रियाशील होने के कारण जैसे ही यह ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो यह जलने लगता है। और अब चूंकि हवा में भी ऑक्सीजन होता है, आप सभी जानते हैं, और इसलिए हवा के संपर्क में आने पर यह आग पकड़ लेता है और नम हवा में हवा में लगभग 30 डिग्री सेल्सियस पर यह खुद ब खुद जल उठता है। यही कारण है कि इसे पानी में डुबोकर रखा जाता है। फास्फोरस को पानी में डुबोकर रखा जाता है। आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने ये क्वेश्चंस देखा होगा, कई बार पूछ लेता है।
कि कौन सी ऐसी अधातु है या धातु है जिसे पानी में रखा जाता है, तो अधातु है ये फास्फोरस। अब बात करते हैं बम की, फास्फोरस बम की। मानव के लिए फास्फोरस बम बेहद ही घातक होता है, खतरनाक होता है, क्योंकि ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर यह तेजी से जलता है और इसलिए जहां जलता है वहां का ऑक्सीजन सोख लेता है। और आप सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन के बिना हमारा जीवन संभव भी नहीं है। और मुझे लगता है कि ऑक्सीजन का कितना महत्व है ये आप लोगों ने कोरोना महामारी में देख लिया होगा। देश दुनिया भर में आपने देखा है ऑक्सीजन के सिलेंडर, खाली सिलेंडर दिख रहे थे आपको, और लोग ऑक्सीजन के अभाव में दम तोड़ रहे थे। International committee of red cross के मुताबिक अगर किसी खुली जगह पर फास्फोरस बम का इस्तेमाल किया जाए तो ये कई किलोमीटर दूरी तक फैल सकता है और ये उस वक्त जल, तक जलता रहता है जब तक कि ये खत्म नहीं होता या फिर वहां से ऑक्सीजन गैस खत्म नहीं होती है। और जिस जगह यह इलाके में इसका इस्तेमाल किया जाता है तो इस, उस इलाके में ऑक्सीजन की काफ़ी कमी होती है और ये धुएं के गुब्बारे की तरह हर तरफ फैल जाता है। और इसके कारण आप देखिए मानव शरीर को अंदरूनी तौर पर काफ़ी नुकसान पहुंचाता है और इसके संपर्क में आने पर तेजी से जलन महसूस होती है और इससे मौत तक हो जाती है। युद्ध में दुश्मन के खिलाफ धुएं का कवर बनाने के लिए इसका इस काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन रियासती, रियासी इलाकों में इसका इस्तेमाल प्रतिबंधित है। और याद रहे कि सफ़ेद फास्फोरस का इस्तेमाल प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध दोनों में बड़े पैमाने पर किया गया था। इसके अलावा सफ़ेद फास्फोरस बम का इस्तेमाल इराक युद्ध में अमेरिकी सेना ने खूब किया था और इस बम, इस बम को काफी खतरनाक श्रेणी में रखा गया है। इसी कारण 1977 में स्विट्जरलैंड के जेनेवा में हुए कन्वेंशन में श्वेत फास्फोरस के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया था। हालांकि जंग में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में केमिकल हथियार के इस्तेमाल को लेकर एक कानून बना था और इसमें तय किया गया था कि अगर बम का इस्तेमाल रियासी इलाकों में किया गया तो व्हाइट व्हाइट फास्फो, फास्फोरस को रसायन अधिकार, अधिकार माना जाएगा। बता दें कि इस कानून पर रूस ने भी हस्ताक्षर किए हुए हैं। और एक बात और आपको बता दूं, देखिए मान लीजिए कि किसी शहर में फास्फोरस बम का उपयोग किया जाता है, आप सभी जानते हैं कि वहाँ की ऑक्सीजन को खत्म कर देगा और आप देखिए ऑक्सीजन के अभाव में लोग वैसे भी दम तोड़ने लगेंगे। और यह इसीलिए आप देखिए Ukraine इस तरह का मुद्दा उठा रहा है। और आप देखिए हकीकत क्या है, अगर आप कहिए कई मीडिया रिपोर्टों की बात करें तो वो भी मान रहे हैं कि रूस ने इस तरह का कोई कदम उठाया हुआ है। तो इससे क्या लगता है कि लोगों को कुछ ज़्यादा ही इसका नुकसान भुगतना पड़ता है। उस जगह की ऑक्सीजन खत्म होगी तो लोग वैसे ही दम तोड़ने लगेंगे। ठीक है, तो यही है फास्फोरस आपका बम।